हे गाइस, अगले सप्ते में तीन दिन बहुत खास होने वाले हैं, तो क्यों ना अभी से ही तैयारी कर लिया जाए। तो सबसे पहला जो डेट मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ वो है ट्वेल्थ October, और जो दूसरा डेट है वो है फोर्टीन October, और जो तीसरा डेट है और बहुत खास है वो है सिक्सटीन October. ये तीनों ये तीनों डेट में आप लोगों को नज़र रखना है और, और इसी दिन आप लोगों को काफ़ी अच्छा मुनाफा होते हुए भी दिखाई देगा। और क्या है वो भी बता दूंगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो वो है H C L technology. I T sector का दिग्गज stock है एच सी एल टेक्नोलॉजी, और ये जो है सिक्सटीन October को, सिक्सटीन October को जो है इसका रिजल्ट है, और रिजल्ट के साथ साथ ये आप लोगों को डिविडेंड भी देने वाला है। भाई अच्छी बात है, जिसने ख़रीदा उसको डिविडेंड भी मिलेगा। और stock का प्राइस तो मुझे बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। लगभग पाँच दिन के अगर आप चार्ट देखना चाहोगे तो stock किस तरीके से जंप मारा है आप खुद ही देख लीजिए। अगर मैं आपको वन मंथ का चार्ट दिखाऊं तो भी stock ने लगभग सेवन हंड्रेड के आसपास था, और अभी कितने पर चल रहा तो एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ से भी ऊपर चल रहा। सिक्स मंथ की बात की जाए तो भाई पूछो ही मत, ये stock ने तो कमाल ही कर दिया। लगभग फोर हंड्रेड के आसपास था, फोर फिफ्टी के आसपास, और ये अभी एट फिफ्टी के आसपास चल रहा है। तो प्रॉफिट के मामले में तो ये कंपनी काफ़ी आगे है। अगर नीचे देखो तो अभी जो लेटेस्ट टारगेट इसका दिया जा रहा है, लगभग एक दिन पहले की बात की जा रही है तो लगभग 875 के आसपास की जा रही है। ये ट्रेडिंग का टारगेट दिया जा रहा है। ट्रेडिंग का मतलब कुछ दिनों में पूरा होने वाली चीज़ है, ऐसा नहीं है कि भाई, अ, थाउजेंड या, अ, वन थाउजेंड टू हंड्रेड का टारगेट दिया जा रहा है जो मान लीजिए दो चार महीने लग जाएंगे। तो ये किसने बताया है, कोटक सिक्योरिटी ने बताया है इसका रिजल्ट के अनुभव पर। तो ये रहा आपके सामने डेट वगैरह, ये है stock का सिंबल, ये है stock का सिंबल, और इसका नाम यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है एच सी एल टेक्नोलॉजी। साइड में अगर आप देखना चाहोगे तो यहाँ पर आप लोगों को बताया जा रहा है फाइनेंशियल रिजल्ट प्लस डिविडेंड, जो आपके लिए एक बहुत बहुत अच्छी खबर है। प्लस में डिविडेंड दे रही है भाई, रिजल्ट देते ही अगर कोई कंपनी आप लोगों को प्लस डिविडेंड दे दीजिए तो समझिए कि वो मजबूत होती है कंपनी। फाइनेंशियल रिजल्ट है और ये डेट आपके सामने है। तो आईटी सेक्टर की कंपनी है तो नज़र रखना तो बनता है। हालांकि एच सी एल टेक्नोलॉजी पे मैं लगभग जो है, अ, फोर एटी के आसपास से मैं नज़र रखा हूँ या फाइव हंड्रेड के आसपास से, अभी वो एट हंड्रेड पे आ चुका है, एट फिफ्टी पे आ चुका है, फिर भी बेचने का नाम नहीं लेना चाहिए ऐसे stock में। और ये जो चीज़ है यहाँ पर आप फोकस कर सकते हो, ये क्या है, October last, last year same month में 2019 था, यहाँ पर कंपनी ने बोनस भी दिया था, बोनस भी दिया था कंपनी ने लास्ट ईयर। अब हो सकता है इस बार बोनस देगी नहीं देगी वो तो पता नहीं, लेकिन इस बार डिविडेंड ज़रूर दे रही है, है कि नहीं, रिजल्ट के टाइम में। तो अब देखिए बोनस दे देगा तो अच्छी बात है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई खबर नहीं आया है। और ये जिस कंपनी के बारे में बात कर जा रहे हैं, सबसे पहले तो मैं आपको डेट बताना चाहूँगा फोर्टीन्थ October. फोर्टीन October ये बहुत बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि लास्ट टाइम जब इसका क्वार्टर का रिजल्ट आया था ना भाई, आप लोगों को बिलीव नहीं होगा, Market ओपन होते ही Market open होते ही ये stock लगभग 10% की तेजी खटाक से ऊपर, खट से ऊपर, किसी का भी हिम्मत नहीं था कि उसको पकड़ने की कोशिश की जा रही थी। लगभग 10% ऊपर ओपन हुआ और ये पहली बार ऐसा हुआ IT sector में, जिसका नाम है इन्फोसिस। याद कीजिए, हालांकि बहुत सारे लोगों को याद होगा, जिनको याद होगा कि जब ये 10% पे हाई गया था, 800 के आसपास था और 900 के आसपास ये stock ओपन हुआ था, और उसके बाद देख लीजिए 900 का stock 1100 से भी ऊपर चल रहा। याद कीजिए 10% का अपर सर्किट मारा था। और इस बार भी जो है ये अगर हम देखें तो शायद मुझे लगता है यही वो डेट था जहां पर ये लगभग मान लीजिए सेवन एटी रुपीज़ के आसपास ये stock चल रहा था, अराउंड उसी के आसपास, और 911 के आसपास इसने जो है हाईएस्ट मारा था, 10% का अपर सर्किट है। मुझे लगता है यही रेंज आप लोगों को बताया जा रहा है, क्योंकि पूरे चार्ट में यहाँ पर ही लगता है कि आप लोगों को ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली थी, सोच लीजिए। और उसके बाद देख लीजिए stock कितना सुस्त चल रहा था, सुस्त का मतलब है कितना लेजी टाइप का चल रहा था। तो यही वो स्टेप होता है, स्टेप आप देखते हो ना घर में कैसे होता है, ऐसे ऐसे, तो यही वो स्टेप था जिसने इन्फोसिस को आगे बढ़ाने की कोशिश की। तो इस stock पर भी नज़र रख सकते हो। यहाँ पर भी आप लोग के लिए सरप्राइज़ है, सरप्राइज़ यहाँ इन्फोसिस, इन्फोसिस लिमिटेड सिंबल, और क्या मिलने वाला है यहाँ पर, तो फाइनेंशियल रिजल्ट के साथ आप लोग को डिविडेंड भी मिलने वाला है। चलिए अच्छी खबर है, यहाँ पर भी आप लोगों को भाई डिविडेंड मिलेगा। देखिए डिविडेंड मिल रही है तो बहुत बहुत अच्छी खबर होती है भाई, क्योंकि डिविडेंड का मतलब होता है फ्रेंड। ये आपका फ्रेंड है जो हर टाइम आपको हेल्प करता है Market जब ऊपर नीचे जाती है। तो वॉरेन बफेट ने खुद ये बोला है कि डिविडेंड एज अ फ्रेंड होता है। आपका फ्रेंड क्या होता है, वो कभी भी आपको हेल्प करने के लिए तैयार होता है एनी टाइम। उसी तरीके से डिविडेंड एक ऐसा चीज़ है जो हर टाइम आप लोग को, अ, ये प्रॉफिट देने के लिए तैयार होती है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बैंक में अपना पैसा फिक्स डिपॉजिट कर देते हैं। अब बैंक में क्या होता है कि 4%, 5% या 7% तक आप लोग को दिया जाता है। तो अगर मान लीजिए एक एग्जांपल देता हूँ, अगर आपको यहाँ पर एवरेज या 4% ही अगर आप लोगों को देता है डिविडेंड तो सही है ना भाई। यहाँ पर क्या है कि ये तो डिविडेंड मिल गया आप लोगों को और शेयर का प्राइस अलग से ऊपर बढ़ रहा है, और ऊपर से हो सकता है आप लोग को बोनस दे दिया जाए और एक्स्ट्रा बेनिफिट्स आते रहते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, चारों तरफ से जब बेनिफिट लेकर एक बार देखोगे ना कि आपका पैसा 2-3 गुना हो जाता है, तब आप लोगों को अच्छा लगता है। और जो लास्ट stock है ट्वेल्थ October, जो बड़ा धमाका होने वाला है ट्वेल्थ October को, वो है विप्रो लिमिटेड। हालांकि ये stock का तो फ़ैन हूँ मैं और लगभग कई बार आप लोगों को पहले भी बचा, बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी आज मैं आप लोगों को क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि पलक झपकते मालामाल करने वाले यही वो stock है IT stock का, जो आप लोगों को कभी भी बेहिचक आपको प्रॉफिट देते रहते हैं। या कोविड नाइन्टीन जैसे कभी भी Market पे अगर ऐसी कोई आँच आती है तो IT sector अपने आप को संभाल लेती है और कोई तकलीफ नहीं होने वाली है। तो ये जो डेट मैंने आप लोगों को बताई है ट्वेल्थ October, यहाँ पर आप लोगों को हो सकता है बाय बैक मिल जाए, रिजल्ट आ जाए, डिविडेंड मिल जाए, चारों तरफ से मुनाफा। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको कुछ नॉलेज देने की कोशिश करूँगा, क्योंकि देखिए बहुत सारे लोग ना कंफ्यूज होते हैं, भाई मुझे भी निक-, अ, मुझे भी बताओ कैसे क्या करना है कैसे नहीं करना है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा रिजल्ट।
कैसे आप लोगों को पता चलेगा कि रिजल्ट का डेट क्या है, डिविडेंड का डेट क्या है, बोनस का डेट क्या है, स्टॉक स्प्लिट होता है तो उसका डेट क्या होता है, बाय बैक होता है तो उसका डेट क्या होता है, और भाई रिकॉर्ड डेट, ये सब बहुत ज़्यादा झमेला होता है, बहुत सारे लोग परेशान होते हैं। तो मैं आपको आज देखने के लिए बता ही देता हूँ। आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर जाना है एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट में, देख लीजिए आप एनएसई के वेबसाइट तो आप लोगों को पता ही होगा, नहीं पता तो आप बोल दीजिए, मैं लिंक शेयर भी कर दूंगा। तो ये होता है कॉरपोरेट, इसमें आप जैसे जाओगे ना तो यहाँ पर जाते ही आप लोग को यहाँ पर पता चलेगा थर्ड में, ये फर्स्ट रो, सेकेंड रो, ये थर्ड रो में आप लोग को पता चलेगा रिजल्ट कैलेंडर। ये जो आपको पता चल रहा है ना, अब देखिए बहुत सारे लोगों को पता है, सही है, लेकिन जिनको नहीं पता है, नए लोग हैं, मैंने सोचा अभी आज तक बताया नहीं, सोचा बता दूं, उनको भी हेल्प हो जाएगी। तो इस तरीके से आप लोगों के पास डेटा आ जाएगी। तो आप क्या करना है, यहाँ पर आप थोड़ा सा जूम कीजिएगा, ये जो आप लोग को बॉक्स दिख रहा है, देखिए इंटर सिंबल और कंपनी का नेम आप लोग को डालना है। तो जैसे यहाँ पर डालोगे तो हम क्या चेक करने वाले हैं, विप्रो, एक मिनट, सही है। अगर आप नीचे देखोगे तो बहुत सारा आ, आ गया, देखिए विप्रो आ चुका है। अब यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, क्लिक हो गया भाई, हो गया, सही है। तो ये तो हो गया कंपनी का नाम। अब ये आपसे पूछेगी कि भाई आपका पर्पस क्या है, इरादा क्या है, ये कंपनी से आप क्या पूछना क्या चाहते हो। तो ये पर्पस क्या है, तो यहाँ पर हमें क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि भाई आप लोगों को पूछना क्या है, ये बीच बीच में आ जा रही है। तो यहाँ पर जाइएगा तो यहाँ पर देखिए आप लोगों को बताया जा रहा है बोर्ड मीटिंग कब है, बोर्ड मीटिंग कब है, ये सब आपको फाइनेंशियल रिजल्ट कब है, ये आप लोगों को बताया जाएगा रिजल्ट कब है, बोनस कब है, और देख लीजिए बोनस स्टॉक स्प्लिट कब है, बता रहे हैं ना ये आप लोगों को, देख लीजिए है कि नहीं, स्टॉक स्प्लिट बाय बैक। तो जो भी आपको पूछना है भाई आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके पास आ जाएगा। जैसे कि हम रिजल्ट की बात करें तो हम रिजल्ट पर क्लिक कर दें, चलिए सही है। तो रिजल्ट पर जैसे ही आपने क्लिक किया ना तो यहाँ पर एक और ऑप्शन होता है, टेंशन मत लीजिए, सब बता दूंगा आपको। यहाँ पर जैसे कि आप लोगों ने कर दिया, हमने क्या क्या किया, कंपनी का नाम, रिजल्ट टाइप किया। अब यहाँ पर हमसे पूछा जाता है कि भाई रिसर्च करो, तो अब हम रिसर्च करेंगे। रिसर्च हो गया, यहाँ पर देखिए आप लोग को बता दिया है डिस्प्ले रिसर्च हो चुका है। तो आ गया विप्रो, ये रहा आपके सामने आपका फेवरेट स्टॉक विप्रो, सिंबल आपको बताया जा रहा है, कंपनी का नाम आपके सामने है। और उसके बाद यहाँ देख लीजिए पर्पस आपको बताया जा रहा, फाइनेंशियल रिजल्ट आपको बताया जा रहा, ये कब है तो भाई ट्वेल्थ October 2020 को पता चल गया। तो अब आपको बायबैक देखना है तो भाई आप बायबैक में जाओगे, स्टॉक का स्प्लिट देखना है तो आप उसमें जाओगे, डिविडेंड देखना है तो मतलब जो भी आपका पर्पस है आप जाके देख सकते हो। सही है, मुझे लगता है कि ये आप लोगों को हेल्पफुल हुआ होगा, कुछ तो हेल्प किया होगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमैट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में डीमैट अकाउंट दिया जा रहा है, बिल्कुल सही है भाई। डीमैट अकाउंट के साथ साथ आप लोग को नॉलेज भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है, ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ़ है। यहाँ पर एक ग्रुप है ये एंजल का खुद का, जहाँ पर ये लोग आपको बताते हैं क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future option, short term, long term, ये सब आप लोगों को बताते हैं। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में आप लोग को ये ऐड करते हैं, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दिया गया है।